नमो नमः। रुचिरा भाग एक, दशमः पाठः कृषिकाः कर्मवीराः। इस पाठ का अभ्यास हम आज इस video में देखेंगे। पहला है उच्चारणं कुरुत। सूर्यस्तपतु, तो इसमें संधि है सूर्यः प्लस तपतु, तो सूर्य से, सूरज से जलाए या तपाए जाना। जीर्णम मतलब पुराना, ओल्ड। शीतकालेपि, यहाँ पर भी संधि है शीतकाले प्लस अपि, तो शीतकाले मतलब सर्दी और अपि मतलब ऑल्सो, तो शीतकालेपि मतलब सर्दी में भी। वारयितुम मतलब दूर करना, दूर करने में। ग्रीष्मे तो ग्रीष्म ऋतु में, तो ग्रीष्म मतलब गर्मी का सीजन, गर्मी का ऋतु। सस्य पूर्णानि मतलब फसल से युक्त, धन धान्य से युक्त। पदत्राणे मतलब जूते। कंटकावृता, कंटक प्लस आवृता, कंटक मतलब पत्थर, आवृता उससे पूर्ण। क्षुधा तृषा कुलौ, क्षुधा मतलब भूख, तृषा प्यास, आकुलौ तो क्षुधा तृषा प्लस आकुलौ, आकुलौ मतलब बेचैन। दूसरा है श्लोकांशान योजयत, तो लेफ्ट में जो एक पार्ट दिया हुआ है आपको श्लोक का, उसको राइट साइड से मैच करना है। गृहं जीर्णं न वर्षासु वृष्टिं वारयितुं क्षमं, हलेन च कुदालेन तौ तु क्षेत्राणि कर्षतः, पादयोर्न पदत्राणे शरीरे वसनानि नो, तयोः श्रमेण क्षेत्राणि सस्यपूर्णानि सर्वदा। धरित्री सरसा जाता या शुष्का कंटकावृता। तीसरा है उपयुक्त कथनानां समक्षम आम, अनुपयुक्त कथनानां समक्षम न इति लिखत। जो सही है उसके आगे आम मतलब हाँ, और जो सही नहीं है उसके समक्ष आगे न नहीं ऐसे लिखना है। यथा कृषकाः शीतकाले भी कर्मठाः भवन्ति, तो इसका सही जवाब है आम के किसान सर्दी में भी अपना काम करते हैं। कृषकाः हलेन क्षेत्राणि न कर्षन्ति, तो किसान हल से अपना अपनी फसल नहीं, खेत नहीं जोतते हैं, तो ये तो गलत है, इसलिए इसके आगे है न। इस तरह से बाकी के सॉल्व करने हैं। कृषकाः सर्वेभ्यः अन्नं यच्छति, ये तो सही है, तो हम आंसर लिखेंगे आम।
कृषकाणां जीवनं कष्टप्रदं न भवति। किसानों का जीवन कष्टप्रद तो है, तो ये वाक्य गलत है, इसलिए लिखेंगे न। कृषकः क्षेत्राणि सस्यपूर्णानि करोति। आम। शीते शरीरे कंपनं न भवति, न। क्यों? क्योंकि शीतकाले सर्दी में तो शरीर कंपमय हो जाता है। श्रमेण धरित्री सरसा भवति, आम, सही है। आगे है मंजूषातः पर्याय वाची पदानि चित्वा लिखत। तो आपको कुछ शब्द दिए हैं, रवि, वस्त्राणि, जर्जरम, अधिकम, पृथ्वी, पिपासा। और नीचे जो शब्द दिए हैं उसके अर्थ से जो मैच होता है वो शब्द आपको उसके सामने लिखना है। जैसे वसनानि मतलब वस्त्राणि, सूर्यः रविः, तृषा पिपासा, विपुलम अधिकम, जीर्णम जर्जरम, धरित्री पृथ्वी। पांचवा प्रश्न है मंजूषातः विलोम पदानि चित्वा लिखतः। तो जो विरुद्धार्थी शब्द है उसे चुनकर लिखना है। आपके पास ऑप्शन है धनिकम, नीरसा, अक्षमम, दुखम, शीते और पार्श्वे। तो सुखम इसका विलोम अपोजिट होगा दुखम, दूरे इसका विलोम अपोजिट होगा पार्श्वे, निर्धनम धनिकम, क्षमम अक्षमम, ग्रीष्मे शीते, सरसा निरसा। अंतिम प्रश्न है प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत। तो प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। पहला है कृषकाः केन क्षेत्राणि कर्षन्ति। तो केन किसके द्वारा, किसको यूज करके। तो इसका उत्तर है कृषकाः हलेन च कुदालेन क्षेत्राणि कर्षन्ति। केन किम सर्वनाम तृतीया एक वचन है, तो इसीलिए हम जब उसका उत्तर लिखेंगे, जो उत्तर वाला शब्द होगा उसका भी हमें तृतीया करना है। तो हल का हलेन हुआ, कुदाल का कुदालेन हुआ। दूसरा है केषां कर्मवीरत्वं न नश्यति। केषां किम सर्वनाम षष्ठी, तो किनका कर्मवीरत्व नष्ट नहीं होता, तो कृषिकाणाम, हाँ, तो ये भी षष्ठी है। श्रमेण का सरसा भवति, तो ये किम सर्वनाम स्त्रीलिंगी प्रथमा एक वचन का, कौन सरसा हो जाती है, तो श्रमेण धरित्री सरसा भवति। कृषकाः सर्वेभ्यः किं किं यच्छन्ति, किसान सबको क्या क्या देते हैं, तो जो लास्ट का श्लोक है उसमें दिया है कृषकाः सर्वेभ्यः शाकम अन्नं फलं दुग्धं च यच्छन्ति। कृषका दूरे किं तिष्ठन्ति, हाँ, किसानों से क्या दूर ही रहता है, तो कृषका दूरे सुखम तिष्ठति। तो ये था ये अभ्यास दशमः पाठ का। मैं आशा करती हूँ आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। धन्यवादः।